हेलो फ्रेंड्स, मैं Guru Bhai. तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ FLSTUDIO के अंदर स्टीरियो सेपरेशन के बारे में। आपने मिक्सिंग की होगी तो आपको पता होगा, अगर आपने मिक्सिंग में अगर इस नोब पे ध्यान नहीं दिया कि ये क्या है, तो आज मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि ये है स्टीरियो सेपरेशन। स्टीरियो सेपरेशन का मतलब क्या होता है वो मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। स्टीरियो सेपरेशन होता है कोई भी गाना अगर आपने लिया है तो वो हेडफोन के अंदर लेफ़्ट राइट काफ़ी ज़्यादा वाइड सुनाई देगा, यानी कि अगर आपने उसका लेफ़्ट किया है तो वो एक्स्ट्रा लेफ़्ट जाएगा, वो पूरा का पूरा 360 डिग्री के अंदर आप उसको रोटेट कर सकते हो अगर आप मिक्सिंग करते हो। अगर आपने उसको सेपरेशन ढंग से नहीं किया है तो आप उसका 360 डायग्राम नहीं बना सकते, 90 डिग्री डायग्राम नहीं बना सकते हेडफोन के अंदर, तो आपको इस चीज़ में दिक्कत होगी। कई बार आपने सोचा होगा कि मैं जितना लेफ़्ट गाने को करना चाहता हूँ उतना ज़्यादा लेफ़्ट क्यों नहीं हो पा रहा है जितना दूसरों के गाने हो पा रहे हैं। वो इसी कारण से नहीं हो पाता है क्योंकि आपने स्टीरियो सेपरेशन को आपने सेपरेट नहीं किया होता है। ये है स्टीरियो सेपरेशन का नोब। ये नोब आपको कई जगह पे मिल जाता है, जैसे कि मिक्सिंग के अंदर और मास्टरिंग के अंदर भी। मिक्सिंग के अंदर भी हमें खासकर ज़रूरत पड़ती है गाने को किसी किसी साउंड को मोनो करना पड़ता है इसीलिए, और यहाँ पर ज़्यादातर साउंड मोनो अगर ज़्यादा है तो आपको स्टीरियो आप कर सकते हो मास्टरिंग के अंदर। तो इसका डिफरेंस नॉर्मल सा है कि अगर आप किसी भी लेफ़्ट को आप लेफ़्ट गाना सुनाना चाहते हो, इन द सेंस मैं यहाँ पर जैसे कि ए लगा देता हूँ, आप सुनिए, ये मिक्सर में है 3 नंबर के अंदर। अगर मैं स्टीरियो यहाँ पे मैं करता हूँ लेफ़्ट तो आपको लेफ़्ट में आ रहा होगा। अगर मैं स्टीरियो सेपरेशन ज़्यादा कर दूंगा तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहेगा जब आप किसी गाने को बनाओगे। तो ये जैसे कि आपको देखिए, आपको डिफरेंस महसूस हुआ होगा, ये मोनो है, ये स्टीरियो है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वाइड हो गया है। अगर आप मुझे स्क्रीन पर देख रहे हो तो ये चीज़ है, अगर आपकी कोई साउंड है, यानी कि ये एक मोनो है सिंगल फिंगर, तो ये जो मोनो है ना, तो ये मोनो जब लेफ़्ट में जाता है तो ये समझो कि ये सिर्फ एक घड़ी की तरह ये लेफ़्ट में जा रहा है। पर अगर आप इस घड़ी की तरह इस लेफ़्ट वाली उंगली को थोड़ा फैलाना चाहते हो, यानी कि पूरा पूरा हाथ बनाना चाहते हो, पांचों उंगली बड़ी करना चाहते हो, तो आपको स्टीरियो सेपरेट करना पड़ेगा। तो ये है इसका फ़ायदा। तो आप किसी भी वोकल को आप बड़ा बना सकते हो, थोड़ा वाइड बना सकते हो, यानी कि जब आप गाने 4-5 वोकल्स को मिक्स करते हो तो आप लेफ़्ट राइट ज़रूर करते हो, पर उसके अंदर भी सेपरेट करना पड़ता है ताकि वो आपस में टकराए ना। तो यहाँ से इसका काम का फ़ायदा मिलता है आपको। ये आपको मैक्सिमस के अंदर भी मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे मैक्सिमस का प्लगइन ऐड करोगे तो यहाँ पर आप कोई भी साउंड को अगर सिलेक्ट करते हो, जैसे ये सोलो करते हो, तो यहाँ पर लो में आप सुन सकते हो इसका पॉइंट कि कितना सेपरेट है, और हर एक चीज़ में सुन सकते हो कितना सेपरेट है। इसको सुनते हैं, देखिए इसके अंदर अभी लो पॉइंट अभी कुछ भी नहीं आ रहा है इसमें, यहाँ से। अब मैं यहाँ से इसको वही चीज़ कर रहा हूँ जो लेफ़्ट राइट की जाती है। आपको लेफ़्ट राइट से आपको अगर नहीं समझ आता है कि सेपरेट का हो रहा है या नहीं हो रहा, तो आप यहाँ साइड में पढ़ भी सकते हो लेफ़्ट में ऊपर जहाँ पे मेरी स्क्रीन आ रही है, अभी वहाँ पे लिखा नहीं आ रहा होगा, पर मैं यहाँ पे आपको करके दिखा रहा हूँ तो आपको पता लग रहा है यहाँ पे कि ये हंड्रेड परसेंट सेपरेट हो गया है। यानी कि जब आप इसको लेफ़्ट करोगे तो लेफ़्ट करने पर ये स्टीरियो बन जाएगा और जब आप इसको राइट में पूरा पूरा कर दोगे तो ये मोनो बन जाएगा। तो आप सुनिए डिफरेंस, ये है मोनो नॉर्मल साउंड, पर ये अब स्टीरियो, यानी कि ये साउंड अभी भी बीच में ही है सिर पे, पर अभी थोड़ा वाइड हो गई है। तो इस चीज़ का आपको फ़ायदा लेना है मिक्सिंग करते वक्त। तो ये चीज़ अगर आप करते हो तो बहुत ज़्यादा मिक्सिंग आपकी इजी हो जाएगी और गाने मिक्सिंग बहुत आसानी से हो जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था। Have a nice day. जय हिंद।